Hello friends, welcome to S.K tutorial. चलिए आज हम आपके लिए जो टॉपिक लेके आए हैं वो को प्राइम नंबर है। अगर आप इसको ध्यान से देखते हैं विदाउट स्किप किए तो ये आपको बहुत बहुत हेल्प करेगी। ध्यान से देखिएगा, co prime number the number whose common factor is only one. तो जो भी हमारा नंबर हो, अगर उसका कॉमन फैक्टर सिर्फ वन निकलता है तो उसको हम क्या बोलेंगे? को प्राइम नंबर बोलेंगे। तो चलिए इसको हम एग्जाम्पल लेके समझते हैं जिससे आपको बेटर समझ में आएगा। जैसे कि मान लो दो नंबर ले लिया गया है, एक है सिक्स और दूसरा क्या है फोर्टी नाइन। ओके, तो सिक्स और फोर्टी नाइन हमारा को प्राइम है कि नहीं है ये हम कैसे पता करेंगे? सबसे पहले हम सिक्स और फोर्टी नाइन का कॉमन फैक्टर निकालना चाहेंगे, तो लेकिन कॉमन फैक्टर निकालने से पहले वो दोनों का हम अलग अलग फैक्टर निकालेंगे। तो फैक्टर कैसे निकलेगा? फैक्टर ऑफ सिक्स, तो फैक्टर ऑफ सिक्स कैसे निकलेगा? सबसे पहले सिक्स आप चेक कीजिएगा कौन सा कौन सा टेबल में आता है, one two three and six. ये सब जो नंबर है ये सब नंबर का टेबल में सिक्स आता है, ठीक है। वैसे ही हम फोर्टी नाइन निकालना चाहेंगे तो फैक्टर ऑफ फोर्टी नाइन कौन सा कौन सा टेबल में आएगा? वन का टेबल में आएगा, सेवन का टेबल में आएगा, फोर्टी नाइन का टेबल में आएगा। अब ध्यान से देखिएगा, दोनों का हम अलग अलग फैक्टर निकाल चुके हैं, लेकिन हमारा क्वेश्चन क्या बोल रहा है, कोई भी नंबर हो उसका कॉमन फैक्टर क्या होना चाहिए, सिर्फ वन होना चाहिए। अब देखिए कॉमन फैक्टर तो वन है और कोई भी नंबर हमारा मैच कर रहा है, देखिए नहीं कर रहा, ऊपर नीचे कोई भी नंबर मैच कर रहा है। जब वन को छोड़ के हमारा कोई भी नंबर अगर मैच नहीं करता है और सिर्फ हमारा कॉमन फैक्टर वन दिखाता है तो उसको हम क्या बोलेंगे, को प्राइम नंबर बोलेंगे। तो फिर हम क्या लिख देंगे, common factor is one, so six and forty nine are co prime number. Okay, चलिए हम दूसरा एग्जाम्पल और एक लेके समझते हैं जिससे आपको बेटर समझ में आएगा। जैसे कि मान लीजिए यहाँ ट्वेंटी टू और थर्टी थ्री ले लिया गया है, तो अब हमको बताना है ये को प्राइम है कि नहीं, तो हम सेम फॉर्मूला इसमें यूज करेंगे। सबसे पहले हम फैक्टर निकालेंगे किसका, ट्वेंटी टू का। तो ट्वेंटी टू हमारा कौन सा कौन सा टेबल में आएगा, वन का टेबल में आएगा, टू का टेबल में आएगा, इलेवन का टेबल में आएगा और ट्वेंटी टू का टेबल में आएगा। अब लिख के छोड़ दीजिए। उसके बाद फिर हम फैक्टर ऑफ थर्टी थ्री निकालेंगे, सेम चीज इलेवन का टेबल में आएगा और थर्टी थ्री का टेबल में भी आएगा।
का टेबल में आएगा। करेंगे।
अब ध्यान से देखिए, दोनों का फैक्टर हम निकाल चुके हैं। अब कॉमन फैक्टर तो वन है, वन को छोड़कर कोई कॉमन दिख रहा है हमको नंबर ऊपर नीचे, यस दिख रहा है इलेवन और इलेवन। तो वन को छोड़ के अगर कोई भी नंबर मैच कर जाता है ऊपर नीचे तो उसको हम को प्राइम नंबर नहीं बोलेंगे। दैट्स वाई ये हमारा क्या हो जाएगा, को प्राइम नंबर नहीं होगा। ठीक है, आप ध्यान से देख लीजिए, फिर आपको बुक के क्वेश्चन करने में इजीली हेल्प होगी। अगर उसके बावजूद भी कोई डाउट निकलता है तो आप मेरे को डेफिनेटली पूछ सकते हो। अगर आज हमारा वीडियो आप पहली बार देख रहे हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए। जैसे आपको ये वीडियो समझ में आ रहा है, आप चाहते हैं कि आपके ग्रुप सर्कल में हर किसी को समझ में आना चाहिए, तो प्लीज़ ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thank you.